कि हम अपने बच्चों पर ही ध्यान तो देते हैं, दें, लेकिन हम इतने अभी आधुनिक हो गए हैं कि अपने बच्चों पर ध्यान देते हैं। जब आपके बच्चे बड़े हो जाते हैं, शादी कर देते हैं, तो वह भी अपने बच्चे पर ध्यान देने लगता है, आपको भूल जाता है। क्योंकि आपको देखा है कि आप अपने माँ बाप को भूल गए हैं, आप अपने बच्चे पर ध्यान दिया है। यही संस्कार है। संपत्ति भारत की क्या थी? भारत की संपत्ति कभी धन, पद, पैसा, प्रतिष्ठा नहीं था। भारत की संपत्ति संस्कार है। रावण थी, भगवान राम जंगल में पद, पैसा, प्रतिष्ठा वाले से लड़ाई लेने, लेने चले गए, संपत्ति लेकर गए। क्या लेकर गए? भारतीय संस्कार लेकर गए। जब सीता का अपहरण किया तो मंदोदरी का अपहरण नहीं कर लिए, तू तो यही कहेगा हम भी ले जाएंगे। <laughs> नहीं, भारतीय संस्कार। तो तुम लोग अपने बच्चे में संस्कार नहीं डालते हो, संस्कार कैसे पड़ेगा? जब आप अपने पिता के, दादा का, दादी का सेवा करेगा, वह बच्चा आपका देखेगा, फिर मुड़कर आपकी सेवा करेगा। आप अपने बच्चे की सेवा में लगा रहता है, आपका बच्चा बड़ा होकर के अपने बच्चे के सेवा में लग जाता है, उसका बच्चा अपने बच्चे के सेवा में लग जाता है। हम प्रीवियस स्टोरी भूलते जा रहे हैं, पीछे मुड़कर देखते नहीं हैं। इसलिए भारत का बुढ़ापा अभिशाप हो रहा है। भारत का बुढ़ापा जब बड़ा कीमती होता था। भारत में बूढ़े दादी के हाथ में चाबी होती थी घर का, बूढ़े लोगों को याद होगा। अब बाहर का चाबी हाथ में किसी के हाथ में रहता था? दादाजी के हाथ में रहता था, पूरा कंट्रोल रहता था। गाड़ी चलाना देखा होगा, गाड़ी में सकजरबर लगा रहता है। सकजरबर क्या करता है? जो गाड़ी में बैठा रहता है उसमें जो जर्किन होता है, जर्किन को सकजरबर पी लेता है और गाड़ी में बैठे हुए व्यक्ति को नहीं लगता है जर्किन का भार। तो घर के बूढ़े बुजुर्ग क्या होते थे? सकजरबर होते थे। क्या बाहर से विपत आ रही है, आफत आ रही है, झगड़ा आ रहा है, केस आ रहा है, मुकदमा आ रहा है, बूढ़े बूढ़ी लोग अपने झेल लेते थे। लड़के को लगने नहीं देते थे। लड़के को लड़का हो गया उसको भी पाल लेते थे, <laughs> उसको कोई कीमत नहीं था। घर की जो बूढ़ी दादी होती थी उस बच्चे को खिलाते में खिलाते पिलाते राम की कथा कह देती थी, कृष्ण की कथा कह देती थी। चंदा मामा आरे आवा बारे आवा नदिया किनारे आवा बउआ का मुंह में घुट। <laughs> सुना है कि नहीं सुना है? मैंने चंदा से भी मामा का रिश्ता जोड़ लिया। भारत ही है वसुधैव कुटुंबकम। वह बच्चा जानता नहीं है, चंदा को मामा मानकर रिश्ता जोड़ लिया, सूर्य को अपना रिश्ता जोड़ लिया, पूरे यूनिवर्स से रिश्ता जोड़ लिया। ये कौन करता था? दादी। आजकल क्या पढ़ाते हो? A for apple, B for B, baby, brush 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 your teeth, brush it every day. क्या मिल जाएगा इससे? बड़े खुश होते हो, देखो ना हमारा, जाते हैं हम लोग भी, देखिए गुरु जी हमारा लड़का जरा सुन लीजिए क्या बोल रहा है। मैं तो सुन लेता हूं, लेकिन मन ही मन कहता है गया राम जी की, गया राम जी की, गया कि रहा, बोलो। ऐसा ब्रश कर दिया कि दादा दादी को भी ब्रश कर दिया, खत्म हो गया। तो देखो यह जो है हमारे परिवार में बड़े बुजुर्ग लोग धरोहर होते थे, संपत्ति होते थे, उनकी बड़ी रक्षा करते थे, प्रेम से सेवा करते थे। यह संस्कार है, भारत की संपत्ति ही संस्कार है, और अपने मूल संस्कार रूपी संपत्ति को आपने गंवा दिया है। इसे जब से जगो तब से सवेरा, इसको पहचानो। भारत में तीन ही धन है और तीन ही देवता है, ब्रह्मा विष्णु महेश, यही ना है। मैं दीक्षा में बताता हूं, लेकिन बताता हूं अभी, जो आपको जन्म देता है माता, वही ब्रह्मा है। उस ममत माता का सेवा तुम कर लिया तो ब्रह्मा के मंदिर में जाने से कोई फायदा नहीं है। आप जानते हो कि गंधारी मां दुर्योधन को भी आशीर्वाद नहीं दे पाई, सुना है कि नहीं सुना है? अपने बेटे को नहीं दी। और पांडवों को, धर्मराज युधिष्ठिर को भीष्म पितामह भी आशीर्वाद दे दिए, विजयी भव। द्रोणाचार्य कृपाचार्य भी आशीर्वाद दे दिया, और गंधारी भी आशीर्वाद दे दी, और भगवान कृष्ण खुद रक्षा में पड़े हुए हैं। कौन अच्छा है? जबकि सारे शक्तिशाली, सारे इस पृथ्वी के शक्तिशाली दुर्योधन के पक्ष में हैं। क्या भीष्म पितामह से कोई शक्तिशाली होगा? द्रोणाचार्य कृपाचार्य अमर हैं, अश्वत्थामा अमर है। इस पृथ्वी के सारे शक्तिशाली विद्वान और तेज आदमी दुर्योधन के साथ है। ऋषि मुनि भी हैं, परशुराम हैं, दुर्वासा हैं, लेकिन उसके पास एक संपत्ति नहीं है। क्या? संस्कार नहीं।
इसलिए मैं आप लोगों को कह रहा हूं कि यह जो है राजस्थान की भूमि जो है संस्कार की भूमि है। यह भी गंगा सिंह पर गंगा बना है। राजा की भूमि संस्कारों की भूमि होती है, चाल क्षेत्र की भूमि होती है। तो हम जो करेंगे वही हमारे पास भी आएगा बच्चा। शिक्षा से आज संस्कार समाप्त हो गया है। हुआ है कि नहीं हुआ है? संस्कार समाप्त हो गया है। तो आप अपने बच्चे को शिक्षा में संस्कार दो। आप यज्ञ करते हो, यज्ञ में शुरू होता है ना, पहला जो क्या करते हो, हम्म, घी की अग्नि देते हो, ओम अग्न्याय नमः स्वाहा इदम नमम कहता है, इदम नमम पांच बार कहता है इदम नमम। इसका मतलब यह संस्कार है। यह मैं जो यज्ञ करना हूं अपने लिए नहीं केवल कर रहा हूं, केवल मेरे लिए नहीं है, सबके लिए। यह संस्कार हुआ। अभी तो कह रहा है कि जो मैं कमा रहा हूं केवल अपने लिए कमा रहा हूं, भाई के लड़कों को भी नहीं दूंगा, चूर चूर कमाऊंगा बस अपने लिए, अपने लड़के को दे दूंगा। इतना कृपण मलेच्छ हो गया है <laughs> कि इदम नमम जग में, लेकिन जग में कहता इदम नमम, तो यह इदम नमम संस्कार भारत का संस्कार ना है, यही यज्ञ ना है। दूसरे देवता शिव जी को मानते हो, आपके पिता से भी शिव कोई दूसरा है? बोलो। जो अपने फटा पुराना पढ़ने का लड़के को अपना नया नया पहना करके, टाई वाई पहना करके स्कूल भेजता है, कर्जा लेकर पढ़ाता है डॉक्टर इंजीनियर, वो डॉक्टर इंजीनियर बनकर देश विदेश चला जाता है, मुड़कर बाप को देखता नहीं।